नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको BA परीक्षा में होने वाली पांच ऐसी गलतियों के बारे में बताऊंगा, जिन गलतियों को करने से BA exam में बहुत सारे बच्चे फेल हो जाते हैं और बहुत सारे बच्चों का नंबर बहुत ही कम आता है। तो अगर आप उन पाँच गलतियों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो कुछ भी बताऊँगा उसको समझने का प्रयास कीजिएगा। तो ये बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और BA परीक्षा में होने वाली पाँच गलतियों के बारे में जानते हैं। दोस्तों वैसे तो BA exam में बहुत सारे बच्चे बहुत सारी गलतियाँ करते हैं, लेकिन उनमें से पहली गलती की बात कीजिए तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जब किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं तो आंसर लिखते समय जो उनके शब्द होते हैं, शब्दों को या तो लाइन के नीचे लिखते हैं या फिर शब्दों को लाइन के बीच में लिखते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं पहली गलती को, यहाँ पे जो भी लिखा गया है, जो भी शब्द लिखा गया है, जो भी अक्षर लिखा गया है, इनको जो है कि लाइन के बीच में लिखा गया है या फिर लाइन के नीचे लिखा गया है। तो exam में बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जब किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं तो आंसर लिखते समय शब्दों को इसी तरीके से लाइन के नीचे लिखते हैं और इस तरीके से लिखने की वजह से क्या होता है, सबसे पहले तो उनका राइटिंग खराब होता है। दूसरी बात की जो लिखने का तरीका है बिल्कुल गलत तरीका है, यानी कि exam में अगर आप इस तरीके से लिखेंगे तो जो एग्जामिनर होते हैं, एग्जामिनर आपके नंबर को काट देंगे, क्योंकि तरीका गलत है और इस तरीके से लिखने पर आपकी राइटिंग भी खराब लगती है। तो exam में आपको ध्यान देना है, कभी भी आपको शब्दों को न तो लाइन के नीचे लिखना है न लाइन के बीच में लिखना है, जो भी आपको लिखना है लाइन पर लिखना है और राइटिंग पर ध्यान देना है। तो ये पहली गलती होगी जो कि exam में आपको नहीं करना है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं दूसरी गलती की तरफ। exam में दोस्तों बहुत सारे बच्चे दूसरी गलती क्या करते हैं, दूसरी गलती ये करते हैं कि जब वो किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं तो जो उनकी राइटिंग होती है ना इस तरीके से लिखते हैं। यानी कि इस तरीके का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी शब्द लिखा गया है, शब्द के ऊपर की जो लाइनिंग है, लाइनिंग सीधा नहीं खींचा गया है। तो exam में बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जो शब्दों के ऊपर की लाइनिंग होती है, लाइनिंग सीधा नहीं खींचते हैं, लाइनिंग टेढ़ा मेढ़ा खींचते हैं और इसकी वजह से क्या होता है कि उनकी राइटिंग खराब हो जाती है और राइटिंग खराब होने की वजह से क्या होता है, उनका बहुत ही ज़्यादा नंबर काटते हैं लोग। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि दूसरी गलती यह है कि आपको exam में कभी भी जो शब्द है आपके शब्दों के ऊपर की लाइनिंग पर ध्यान देना है, लाइनिंग आपको सीधा खींचना है और इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा करके नहीं खींचना है। और जो भी आपका हेडिंग होता है, हेडिंग भी आपको सही तरीके से लिखना है। इस तरीके से आपको हेडिंग के ऊपर की जो लाइनिंग है, लाइनिंग आपको इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा नहीं खींचना है, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपकी राइटिंग खराब होती है और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। तो exam में आपको दूसरी गलती नहीं करना है, आपको शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग है, लाइनिंग सीधा खींचना है और शब्दों को और अक्षरों को सीधा लिखना है ताकि देखने में अच्छा लगे और आपकी राइटिंग अच्छी हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं गलती नंबर तीन की तरफ। exam में बहुत सारे बच्चे गलती नंबर तीन क्या करते हैं, बहुत सारे बच्चे गलती नंबर तीन ये करते हैं कि कॉपी भरने के लिए या फिर ज़्यादा लिखने के लिए या फिर समय बचाने के लिए शब्दों के बीच की जो दूरी होती है बहुत ही ज़्यादा गैप छोड़ते हैं। यानी कि शब्दों के बीच की जो दूरी होती है बहुत ही ज़्यादा होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी शब्द लिखा गया है, एक शब्द से दूसरे शब्द के बीच की दूरी अगर देखेंगे तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गैप छोड़ा गया है। तो exam में बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि कॉपी भरने के लिए या फिर जल्दीबाजी में जल्दी जल्दी लिखने के लिए शब्दों के बीच में जो है कि बहुत ही ज़्यादा गैप छोड़ते हैं। तो exam में आपको शब्दों के बीच में ज़्यादा गैप नहीं छोड़ना है, आपको शब्दों को जो है कि सामान्य दूरी पर लिखना है। यानी कि आपके जो शब्द हैं, शब्द तो ज़्यादा दूर दूर होना चाहिए, नहीं ज़्यादा पास पास होना चाहिए। यानी कि शब्दों के बीच में ज़्यादा गैप आपको नहीं छोड़ना है, इतना ज़्यादा गैप आपको नहीं छोड़ना है।
आपको थोड़ा सा गैप छोड़ना है और एक सामान्य यानी कि सामान्य दूरी होनी चाहिए, सभी शब्दों के बीच में एक सामान्य दूरी होनी चाहिए और सामान्य दूरी छोड़ते हुए आपको लिखना है, इतना दूर दूर आपको नहीं लिखना है। तो तीसरी गलती है दोस्तों कि कभी भी आपको कॉपी भरने के लिए या फिर जल्दीबाजी में लिखने के लिए शब्दों के बीच में ज़्यादा गैप नहीं छोड़ना है, आपको थोड़ा सा गैप छोड़ना है और अच्छे तरीके से लिखना है और खासकर आपको राइटिंग पर और लिखावट पर ध्यान देना है। तो ये हो गई गलती नंबर तीन। अब आगे बढ़ते हैं गलती नंबर चार की तरफ। एग्जाम में बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि कॉपी जल्दी भरने के लिए या फिर फास्ट लिखने के लिए शब्दों को तिरछा लिखते हैं। तो ये क्या करते हैं कि शब्दों को तिरछा भी लिखते हैं और शब्दों को लाइन के नीचे भी लिखते हैं। मैंने आपको पहले बता दिया कि शब्दों को आपको लाइन के नीचे नहीं लिखना है। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जल्दी जल्दी लिखने के लिए शब्दों को लाइन के नीचे लिखते हैं और तिरछा लिखते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी शब्द लिखा गया है शब्दों को तिरछा लिखा गया है और लाइन के नीचे लिखा गया है। तो एग्जाम में अगर आप इस तरीके से लिखते हैं, यानी कि अगर आप शब्दों को तिरछा लिखते हैं या फिर शब्दों को लाइन के नीचे लिखते हैं, तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। अगर आप इस तरीके से लिखते हैं तो आपको नंबर नहीं मिलेगा, बल्कि आपका जो भी नंबर रहेगा वो भी नंबर आपका कट जाएगा। तो एग्जाम में आपको गलती नंबर चार नहीं करना है। इस तरीके से आपको शब्दों को तिरछा नहीं लिखना है और ना ही आपको शब्दों को लाइन के नीचे लिखना है। ये बिल्कुल गलत तरीका होता है। इस तरीके से आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, आपको अपनी राइटिंग पे अपनी लिखावट पर ध्यान देना है और आपको सीधा लिखना है। अब दोस्तों बात करते हैं गलती नंबर पाँच की, यानी गलती नंबर फाइव की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी शब्द लिखा गया है, यहाँ पे देखिए बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं एग्जाम में कि जब किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं और आंसर लिखते समय अगर उनसे कोई शब्द गलत हो जाता है तो शब्द के गलत होने पर शब्दों को काट पीट करते हैं और उसे खुद ही हाईलाइट कर देते हैं। यानी कि जो शब्द गलत होता है, आपको पता है कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है BA exam में, तो बहुत ज़्यादा लिखते समय क्या होता है कि कोई ना कोई शब्द आपसे गलत होता है, तो शब्द के गलत होने पर क्या करते हैं, शब्दों को काट पीट करते हैं और इस तरीके से हाईलाइट करते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं तो के गलत होने पर काट पीट किया गया है और इस तरीके से जो है कि इसको हाईलाइट किया गया है। तो एग्जाम में अगर आप इस तरीके से करते हैं, यानी कि अगर आपसे कोई शब्द गलत होता है और शब्द के गलत होने पर अगर आप इस तरीके से काट पीट करते हैं या फिर इस तरीके से हाईलाइट करते हैं, तो इससे क्या होता है, आपकी राइटिंग खराब होती है और जो एग्जामिनर होता है उसके सामने जब कॉपी जाती है तो देखता है कि गलत हुआ है, तो वहाँ पर उसकी वजह से यानी कि इस गलती की वजह से आपका नंबर कटता है। तो एग्जाम में आपको इस तरीके से नहीं करना है। अगर आपसे कोई शब्द गलत हो जाता है तो आपको इस तरीके से काट पीट नहीं करना है, बल्कि उसको छोड़ देना है, या फिर अगर आपको गलती दिखाना है तो आपको एक बार बीच से मार्क कर देना है और मार्क करके छोड़ देना है। तो ये पांच गलती होगी जो कि एग्जाम में आपको नहीं करना है, कोई भी गलती आपको नहीं करना है। खासकर आपको अपने लिखावट पर ध्यान देना है, अपनी राइटिंग पर ध्यान देना है, क्योंकि अगर आपकी राइटिंग ठीक रहेगी, आपकी लिखावट ठीक रहेगी, तभी आपको नंबर मिलेगा, अन्यथा आपको नंबर नहीं मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।